नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है exampathfinder में, जहां हम आपके लिए government jobs, competitive exams, admission और वैकेंसी से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अलर्ट्स लेकर आते हैं। इसके लिए आप हमारे प्लेटफॉर्म alert.exampathfinder.com पे विजिट कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो हमारा ऐप जो है EPF alert app, उसको भी प्ले स्टोर से इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों, AAI यानी कि एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा एप्लीकेशन निकाली गई है ग्रेजुएट डिग्री Apprentice और दो अन्य पोस्ट के लिए। ये वैकेंसी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के माध्यम से भरी जाएगी। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल जानकारी दूंगी, तो वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ बने रहिएगा। तो दोस्तों, जिन पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है वो graduate degree apprentice, technical diploma apprentice और ट्रेड ITI Apprentice. इसके लिए जो ज़रूरी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो ग्रेजुएट और डिप्लोमा के लिए कैंडिडेट ने फुल टाइम रेगुलर फोर ईयर की डिग्री या फिर तीन ईयर की रेगुलर डिप्लोमा होना चाहिए इंजीनियरिंग में किसी भी अबव मेंशन स्ट्रीम में, और AICTE और GOI के द्वारा वो रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए। ITI trade के लिए कैंडिडेट के पास ITI NCVT certificate होना चाहिए अबव मेंशन ट्रेड का, इंस्टीट्यूट से जो रिकॉग्नाइज्ड हो AICTE और GOI के द्वारा। अधिक जानकारी के लिए आप इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो एप्लीकेशन जो है वो इसकी स्टार्ट हो चुकी है चार नवंबर 2022 से। तो अगर आपको इसके लिए अप्लाई करना है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो है चार दिसंबर 2022। चार दिसंबर 2022 तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो वैकेंसी है वो है 125। तो काफ़ी सारी वैकेंसी निकली। अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी वैकेंसी निकली है। एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन है और यहाँ पे नंबर ऑफ सीट्स गिवन है कि कौन सी डिसिप्लिन में कितनी वैकेंसी है और उनका मंथली स्टाइपेंड गिवन है। जैसा कि आप देखते हैं, देख सकते हैं, civil, electrical, electronics, computer science, इसके लिए ग्रेजुएट डिग्री Apprentice के लिए जो है वो है रुपीज़ फिफ्टीन थाउजेंड मंथली स्टाइपेंड है। टेक्निकल डिप्लोमा Apprentice के लिए जो स्टाइपेंड है वो है ट्वेल्व थाउजेंड और ट्रेड ITI Apprentice के लिए जो स्टाइपेंड है वो है नाइन थाउजेंड पर मंथ। तो आप देख सकते हैं मंथली स्टाइपेंड गिवन है और ये भी गिवन है कि कौन सी फील्ड में कितनी सीट्स हैं। ग्रेजुएट डिग्री Apprentice के लिए monthly stipend, technical diploma apprentice की मंथली स्टाइपेंड और ट्रेड ITI Apprentice की मल्टी सॉरी मंथली स्टाइपेंड यहाँ गिवन है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन गिवन है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया गिवन है, जनरल इंस्ट्रक्शन गिवन है। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट उनको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा वेब पोर्टल पे जाके। ग्रेजुएट और डिप्लोमा Apprentice के लिए आप W W W dot M H R D N A T S dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं और ITI trade के लिए आप apprenticeship India dot O R G पे विजिट कर सकते हैं। तो आपको इस वेबसाइट पे विजिट करना होगा। ग्रेजुएट और डिप्लोमा Apprentice के लिए इस वेबसाइट पे विजिट करना होगा और ITI trade के लिए भी यहाँ पे वेबसाइट गिवन है, तो आप देख सकते हैं।
कैंडिडेट को रजिस्टर करना होगा कंसर्ट पोर्टल पे जाके। एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन है तो आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा। यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट गिवन है जहाँ पे आपको विजिट करना होगा और प्रोसीजर गिवन है एनरोलमेंट का एन के पोर्टल पे। तो यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट गिवन है जिस पर आप क्लिक करके डायरेक्टली आपको लॉगिन करना होगा। उसके बाद सारे स्टेप्स गिवन है। तो अगर आपको इसके लिए अप्लाई करना है तो आप इसको लास्ट मोमेंट के लिए ना छोड़ें, जितना जल्दी हो सकता है इसके लिए अप्लाई करो। यहाँ पे एक बारी नोटिफिकेशन को गो थ्रू करें ताकि आपके लिए अप्लाई करना ईजी। यहाँ पे प्रोसेस गिवन है तो आप इसको गो थ्रू करके अगर अप्लाई करेंगे तो आपके लिए अप्लाई करना ईजी होगा। इस हिसाब से यहाँ पे पूरा प्रोसेस गिवन है जिसको आप गो थ्रू कर सकते हैं। तो ये नोटिफिकेशन आपको हमारे प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगा, तो आपको इसमें सारी जानकारी मिल जाएगी। इस तरह से ये नोटिफिकेशन है जो उनके द्वारा जारी किया गया है। 125 वैकेंसीज हैं, तो अगर आपको इसके लिए अप्लाई करना है तो जल्द से जल्द अप्लाई करो। इसको एक बार गो थ्रू करने के बाद ही अप्लाई करें। मैंने आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी सुनिश्चित कर दी है। अगर आप इस इवेंट को शेयर करना चाहते हैं तो शेयर बटन पर क्लिक करके शेयर कर सकते हैं फेलो कैंडिडेट्स के साथ, और इससे रिलेटेड अपडेट से बने रहने के लिए आप इस इवेंट को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। दोस्तों, जब आप हमारे प्लेटफॉर्म पे विजिट करेंगे तो यहाँ पे एक अप्लाई नाउ का सेक्शन होगा जिस पर जब आप टैप करेंगे तो आप ऑफिशियल पोर्टल पे पहुँच जाएंगे। तो ये फैसिलिटी आपको हमारा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है कि आप डायरेक्टली इस अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक करके भी जब आप इनके डायरेक्ट ऑफिशियल पोर्टल पे पहुंच जाएंगे और आप वहां से भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हैं तो आप डिस्कस बटन पे क्लिक करके हमारे प्लेटफॉर्म community.exampathfinder.com पे विजिट कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं आप लोगों की मदद के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी और राइट रिप्लाई सेक्शन पे आके रिप्लाई करके आप इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं और डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं फेलो कैंडिडेट्स के साथ। ये हमारा प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे सारे नोटिफिकेशन सेक्शन वाइज बाइफरकेट कर रखे हैं। ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन का सेक्शन है, तो जो भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन है उसकी जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। जो भी लेटेस्ट इवेंट है वो आपको यहाँ मिल जाएंगे। जब आप हमारे प्लेटफॉर्म पे विजिट करेंगे तो इस तरह से इंस्टॉल आपका पॉपअप आएगा जिस पे क्लिक करके आप इस ऐप को इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करती हूँ कि आपको अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन मिल पाई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में।